नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। साल का पहला सूर्य ग्रहण बैसाख अमावस्या को लग रहा है। ग्रहण के समय राहु और केतु का नकारात्मक प्रभाव पृथ्वी, पूरे पृथ्वी पर पड़ेगा और सूर्य चंद्र ग्रहण के समय कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। लेकिन क्या आपको पता है सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद नहाने के पानी में कुछ खास डाल देने से राहु केतु की शांति होती है, पितृदोष समाप्त हो जाता है, जीवन की मुश्किलें कम हो जाती है। लेकिन ग्रहण के समय कुछ खास नियम का पालन किए जाते हैं। अगर पकाया हुआ खाना है तो तुलसी पत्ते डालकर रखें। इस समय खाना मत खाइए, पानी मत पीजिए, जहाँ तक संभव हो सोने से बचिए और प्रभु भक्ति कीजिए। आप मंत्र जप कर सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को खासकर बहुत सावधानी इस समय रखना चाहिए। इस बार का ग्रहण सुबह सात बजकर पाँच मिनट से शुरू होगा और दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। हालांकि यह ग्रहण भारत में नजर नहीं आएगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य नहीं होगा, लेकिन ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान जरूर कीजिएगा।
सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद जब आप स्नान करेंगे तो नहाने के पानी में क्या डाल दें कि ग्रहण के दुष्प्रभाव से बच जाएं। ज्योतिष कहता है कि कालसर्प दोष,पितृदोष जीवन के कष्टों को बढ़ा देता है और इन दोषों को होने से जीवन में तरक्की नहीं हो पाती। और जब सूर्य ग्रहण हो तब आप नहाने के पानी में विशेष वस्तु डालकर इन तमाम दोषों से आप मुक्ति पा सकते हैं। तो पितृदोष अगर हो, अगर कालसर्प दोष हो, या फिर सूर्य ग्रहण के कारण आपकी राशि पर सही से प्रभाव नहीं हो, या फिर कोई भी समस्या हो, लेकिन ग्रहण के बाद जब आप नहाने के पानी में खास वस्तु डालते हैं तो जीवन के हर कष्ट मिट जाते हैं। वैसे तो नमः शिवाय का जप आप करिए या फिर सूर्य गायत्री मंत्र का जप करें, सूर्य का तांत्रिक मंत्र का जप करें, आप कृष्ण भगवान के मंत्र को जप कर सकते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं। ग्रहण के समय खूब मंत्र का जप करें। लेकिन जब आप स्नान करेंगे ग्रहण समाप्त होने के बाद तो एक बात याद रखिए, जितने भी वस्त्र आपने पहने हुए हैं तमाम कपड़े धो दीजिएगा और साथ ही आप अपने घर में, पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें। साफ सफाई करने के बाद फिर भोजन वगैरह बनाइएगा। खाने पीने की वस्तु में तुलसी के पत्ते नहीं दिए हैं तभी भी कुछ नहीं हुआ है, डाल दें। अब जब नहाइएगा तब नहाने के पानी में आपको डालना है गंगा जल। अगर घर में गंगा जल ना हो तो आप तुलसी का पत्ता डाल सकते हैं। तुलसी का पत्ता हर किसी के घर में मिल जाएगा। आप पहले से तोड़ के नहीं रखा है आपने तो पेड़ के पास जो गिरे हुए पत्ते हैं उसी को उठाकर आप डाल दें, फिर उसी पानी से नहाएं। और तीसरी बात, अगर तुलसी का भी पत्ता नहीं है तो कुसा घास तो होगा, क्योंकि पूजा के में घर में आपके पास होगा ही, तो कुसा घास ही थोड़ा सा लेकर नहाने के पानी में डाल दें, फिर इस पानी से स्नान करें। अब जो कुसा घास है, तुलसी का पत्ता है, ये सभी आपका क्या करेंगे नहाने के बाद इसको उठाकर कहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा। तो क्या होगा, आपने ग्रहण के बाद जो आपने ये पानी से स्नान किया, ये गंगा जल के इतना पवित्र माना जाता है और आपको पवित्र नदी सरोवर में नहाने के इतना पुण्य भी मिलता है। और ग्रहण का जो दुष्प्रभाव आपके ऊपर है, जो अगले पंद्रह दिनों तक जीवन की परेशानियां हैं, उन तमाम परेशानियों से बचाएगा। ग्रहण के बाद जहां तक संभव हो आपको अगर दान करना है, अगर आपके लिए ग्रहण का प्रभाव अच्छा नहीं है तो क्या दान करेंगे? तब आप दान कीजिएगा गुड़ या गेहूं का। अगले 24 घंटे के अंदर ये चीज़ आपको दान कर देनी है, आपके जीवन से नकारात्मक प्रभाव हट जाएगा। वैसे आप गाय को भी खिला सकते हैं। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।